ओम नमो भगवते रामकृष्णाय। शांतिपूर्ण सार्थक जीवन के लिए महत्वपूर्ण सबक स्वामी जगदात्मानंद जी की महान पुस्तक जीना सीखो से। जीवन लक्ष्य। जब तक जीवन में कोई लक्ष्य एवं उस लक्ष्य के प्रति तीव्रता नहीं होगी, तब तक हम अनिश्चितता, अनसर्टेनिटी एवं असमंजस की स्थिति में ही रहेंगे। तीव्र इच्छा ही प्रेरणा शक्ति है। लक्ष्य प्राप्ति के लिए तीव्र इच्छा का होना अति आवश्यक है। व्याकुलता का होना बहुत आवश्यक है। व्याकुलता से ही परिश्रम का जन्म होता है। अगर तीव्र इच्छा एवं व्याकुलता हो तो कहते हैं कि सारी सृष्टि, सारी प्रकृति उसे पूरा करने में लग जाती है आपके लिए। परंतु यहाँ पर ठीक और गलत की परख होना आवश्यक है। बुरे का परिणाम बुरा ही होता है और अच्छे का परिणाम अच्छा ही मिलता है। भाव यह है कि सही लक्ष्य एवं व्याकुलता से चमत्कारी परिणाम प्राप्त होते हैं। इसलिए जीवन का एक निश्चित, डेफिनेट, सर्टन लक्ष्य होना बहुत जरूरी है और इसे प्राप्त करने की तीव्र इच्छा होना बहुत आवश्यक है। आइए अब हम सुनेंगे स्वामी जगदात्मानंद जी की ही वाणी, जीवन लक्ष्य एवं तीव्र इच्छा ही प्रेरणा शक्ति है। अपनी भीतर छिपी हुई संभावनाओं और क्षमताओं को क्रियाशील करने के लिए अपने जीवन का लक्ष्य निर्धारित कीजिए। मोक्ष की प्राप्ति को ही लक्ष्य बनाना आवश्यक नहीं है, परंतु प्रत्येक व्यक्ति के जीवन का एक विशेष व स्पष्ट लक्ष्य होना चाहिए। परंतु किसी क्षणिक इच्छा को लक्ष्य नहीं कहा जा सकता है और नहीं अपने निर्धारित कार्य में सफलता की इच्छा रखना ही पर्याप्त है। उसे समय पर पूरा करने के लिए ठीक पद्धति भी अपनानी होगी। सुचारू योजना के अभाव में मूल्यवान मानसिक शक्ति तथा समय का अपव्यय होता है। संभव है कि आपने श्रोताओं के समक्ष एक व्याख्यान देने की सोची हो, कोई व्यापार करने की योजना बनाई हो, या फिर एक कलाकार या लेखक बनने की सोची हो, या फिर अपने व्यवसाय में कुशलता लाकर आय बढ़ाने की इच्छा की हो।
चाहे कुछ भी हो, आपके लिए अपने लक्ष्य या उद्देश्य के विषय में स्पष्ट धारणा होना आवश्यक है। कामयाबी की तीव्र इच्छा ही आपको उस धारणा को कार्य रूप में परिणत करने को प्रेरित करेगी। अनिश्चितता तथा असमंजस को जीतने के लिए स्वयं से पूछिए कि आपको क्या चाहिए। अनिश्चितता तथा असमंजस को जीतने के लिए स्वयं से पूछिए कि आपको क्या चाहिए। तब आपके सामने अपने जीवन का प्रमुख उद्देश्य स्पष्ट हो उठेगा और ऐसा होने पर आपका मन उसकी प्राप्ति में अपनी सारी शक्ति लगा देगा। तीव्र इच्छा ही प्रेरणा शक्ति है। जर्मनी के फ्रैंकफर्ट नगर में एक बड़ा पुस्तकालय है। वहां पुस्तकों के बीच एक ऋषि तुल्य व्यक्ति गहन चिंतन में बैठे हैं। यह तीस हजार पुस्तकों का उनका निजी संग्रह है। अधिकांश पुस्तकें भाषा शास्त्र की हैं। वे एक, दो या पच्चीस पचास नहीं, बल्कि लगभग तीन सौ भाषाएं जानते हैं। वे उन भाषाओं में केवल लिख पढ़ ही नहीं, बल्कि स्पष्ट उच्चारण के साथ बोल भी सकते हैं। यह कोई कहानी नहीं, वरन सत्य है। उन सज्जन का नाम डॉक्टर हेरोल्ड सृज़ है। वे न केवल बहुभाषी अपितु अपनी भाषा के एक विशिष्ट कवि भी हैं। जब उनसे पूछा गया कि उन्होंने इतनी भाषाएं कैसे सीखी, तो उन्होंने मुस्कुराते हुए बस इतना ही कहा, किसी भाषा में निपुण होने के लिए तीन चीजों की आवश्यकता है। पहली, सीखने तथा जानने की तीव्र इच्छा। दूसरी, सीखने में अदम्य निष्ठा तथा अध्यवसाय। और तीसरी चीज है सुअवसर की प्राप्ति। सीखने की तीव्र इच्छा तो मुझमें बचपन से ही थी। बाद में अवसर मिलने पर मैंने उत्साह तथा एकाग्रचित होकर सीखने का प्रयास किया। मुझे सफलता मिली। डॉक्टर सृज ने तीन सौ भाषाएं सीखी, किंतु हम हम एक भी भाषा भली भांति सीख नहीं पाते। क्यों? हमारे भीतर सीखने की वह तीव्र इच्छा नहीं है। हम सीखना नहीं चाहते। अब्राहम लिंकन में वकील बनने की तीव्र आकांक्षा थी।
एक बार ब्लैकस्टोन की पुस्तकें लाने के लिए वे चौसठ किलोमीटर पैदल चले थे। तीव्र इच्छा व प्रचंड आकांक्षा की शक्ति ऐसे वातावरण की सृष्टि करती है जिसमें लक्ष्य की प्राप्ति सहज हो जाती है। आध्यात्मिक जगत में भी यदि तीव्र इच्छा व प्रचंड व्याकुलता हो तो ईश्वर के दर्शन तक हो सकते हैं। श्री ramakrishna का कहना है कि तीव्र व्याकुलता उषा काल के समान है, जिसके बाद सूर्योदय में देरी नहीं होती। ऐसी है तीव्र व्याकुलता की चमत्कार चमत्कारिक शक्ति। ऐसी है तीव्र व्याकुलता की चमत्कारिक शक्ति। यदि मनुष्य के हृदय में कुछ जानने की तीव्र इच्छा न हो, कुछ प्राप्त करने की व्याकुलता न हो, तो उसके समक्ष केवल अंधकार ही होगा। वह वस्तु उसके सामने कभी नहीं आती। डॉक्टर एलेक्सिस कैरल लिखते हैं, सत्य के अनंत महासागर में मनुष्य जो चाहता है केवल उतना ही पाता है। एसएससी के संत फ्रांसिस ने ईश्वर को और अल्बर्ट आइंस्टीन ने भौतिकी के सिद्धांत पाए। रुइस ब्रोक के अनुसार देश काल के परे बुद्धि के पीछे स्थित उस अवर्णनीय क्षेत्र में केवल प्रेम तथा व्याकुलता से ही प्रवेश मिलता है और उसी में ईश्वर के दर्शन होते हैं। Footnote reflections on life, doctor Alexis Carrel. क्या ये शब्द इस बात के द्योतक नहीं है कि कठोर संघर्षों के द्वारा कोई भी सफलता के शिखर पर पहुँच सकता है? देश के विभिन्न मंदिरों में ईश्वर की अनेक प्रतिमाएँ हैं। क्या आपने इनकी मुद्राएँ देखी हैं? वे बड़ी सांकेतिक है। वर तथा अभय की मुद्राओं के द्वारा वे अपने भक्तों को सर्वदा यही संदेश देती हैं, डरो मत, तुम्हारी इच्छा पूर्ण होगी। वर तथा अभय की मुद्राओं के द्वारा वे अपने भक्तों को सर्वदा यही संदेश देती हैं, डरो मत, तुम्हारी इच्छा पूर्ण होगी। मन में यदि कोई इच्छा हो तो वह कभी न कभी पूरी अवश्य होगी। हिंदू शास्त्रों के अनुसार सर्वव्यापी तथा सर्वशक्तिमान परमात्मा ने मनुष्यों की इच्छा पूर्ण करने और इसी पृथ्वी पर कर्मों का फल देने के लिए इस संसार की रचना की।
एक दिन आपकी तीव्र आकांक्षा अवश्य पूर्ण होगी। वास्तव में इच्छाओं से मुक्ति की दिव्य अवस्था की उपलब्धि के लिए भी आपके भीतर इच्छा का होना आवश्यक है, क्योंकि एक कांटे से दूसरा कांटा निकालने के समान ही इच्छा के द्वारा ही इच्छा का नाश किया जा सकता है। आप पूछेंगे कि क्या बुरी इच्छाएं भी पूर्ण होती हैं? अवश्य होती हैं, परंतु उनका फल दुखदायी होता है। रावण तथा दुर्योधन की बुरी इच्छाएं पूर्ण हुई, परंतु दुख, कष्ट तथा सर्वनाश के अतिरिक्त उन्हें और क्या मिला? वे रामायण तथा महाभारत के खलनायक माने गए। आप जो चाहे वही मिलेगा, पर यह जानना होगा कि हमें क्या चाहिए, अन्यथा कुछ भी प्राप्त नहीं होगा। लक्ष्यहीन जीवन से निराशा, अपमानहीन भावना तथा दुख की ही प्राप्ति होती है। संक्षेप में यह एक चरम दुर्बलता, एक चरम हताशा का जीवन है। ओम शांति शांति शांति। हरि ओम तत्सत। श्री रामकृष्णार्पणमस्तु।